नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूटूब चैनल टेकनिकल गार्डनिंग विद अभी में दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे कि टमाटर के पौधों को हैंगिंग पॉट में कैसे हो गाया और बहुत ही अच्छी तरीके से हम इस वीडियो में पूरी डिटेल में जानकारी देंगे तो वीडियो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आले आनली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे तो आयो दूसको शुरू करते हैं अपने टॉपिक में हमें क्या-क्या चाहिए होगा है एक कटर एक सोल्डिंग आर जो कि अभी आपने देखे हमें निकाले है फ्रस फ्रेस जो स्वयल हमें लोगे चुकि हमें बोतल में मिट्टी भरनी है तो हमीने इस website कीको इस वेट उसका ज्यादा हुआ तो हमने दोस्तों इसमें लिया हुआ है 10 % गार्डेन स्वयल है मेरी 50% काउडन कमपोश्ट है और 40% हमने कोको पीट को इसमें मिला रखा है अब देखिए इसमें हमने इतीनों इसलिए रखा है 40% कोको पीट चुकि मॉस्चर होल्ड करेंगा और पॉट के वेट को बोटल के वेट को हल्का रखेंगा और यह टेमाटर के पौदे योकि मैं तो सबसे पहले हमें किसी मारकर से इसमें से निसान लगा लेना है और जो बॉटम है बोटल का उसको हमें निसान से वरावर्ट सभी बोटल पर निसान लगा लेना है और तो निसान दोस्तों इसलिए लगा लेंगे कि निसान लगाने से होता है कि हम आराम से उसको एजली अ उसी बराबर में काट लेंगे बोतल इदर उदर नहीं भागेगे जो देखिए दोस्तों हमने निसान लगा लिया इसमें इसी प्रकार हमने सभी बोतलों में निसान लगाना है दोस्तों लोगों का सवाल होता है कि डो लिटर के बोतल में पौधा होगेगा, चलेगा, नहीं चलेगा, फ्रूट्स देगा नहीं, मैंने इससे पहले पिछली सर्दियों के सीजन में लगा रखा था और उसके मुझे फ्रूट्स मिला था, चुकि तब मैं वीडियो नहीं बना रहा था, तो अभी इस बार जब मैं लगा रहा दूँगा इस वीडियो में कि कमाटर को कैसे लगाएं, क्या उसके साथ हमें साउधानिया बरतनी चाहिए, इस प्रकार से हमें पौधा को लगाना चाहिए बोतल में ताकि वो पौधा अच्छे से सर्वाइब करें और उसमें आपको अच्छे फूट्स और फ्लॉर्स मिले तो देखें दूस्तों यह हमने साभी बोतलों में निसान लगा लिया है, अब इसको हम अपने कटर की मदद से चाहको की मदद से इसका बाटम हम काट लेंगे सभी का मोसी करते हैं, जो हम खोलते हैं बोटल को तो इसी से हम इसमें बोटल करते हैं बोटम से ही, तो इसलिए हमने यहां से मित्टी भरेंगे- इसमें इसी से वाटरिंग करेंगे एसलिए बोटला को हमने काट लिए को दोस्तों चुक्你說 summarãy बोतल में लगा रहे हैं तो स्वायल बहुत ज्यादा नहीं होगी जड़ों को फैलने के लिए तो में स्वायल मीडिया ऐसा चाहिए जो वाटर फोल्डिंग कैपिसिटी रखता हो वाटर को एपजारब करके रख सके अच्छे से इसलिए हमने को कोपीट 40% मात्रा में लिया है जो की बोतल को हलका भी रखेगा और वाटर भी होल्ड करेंगा अब जो बोतल काट के हमने बौटम निकाला है उसकी सभी पहनी में हम इस तरह से होल कर लेंगे कि इन होल को करने का परपज़ दोस्तों कि हम इस रास्ते वाटरिंग करेंगे और इसी होल से पानी रिस रिस के बोतल में जाएगा अब इस बौटम को हमने बोतल में उल्टा करके इस प्रकार फिक्स कर लेना है यह सभी बोतलों में उसका जो बौटम हमने काट रखा है उसको इस प्रकार से फिक्स कर लेना और जो बौटम अलग से काट रखा है उसमें और बोतल में एक बराबर से छेद करना है जिससे कि हम किसी रसी या डोरी की मदद से तार की मदद से हम इसे दोनों को एक साथ बांग के लटका सकें करेंगे क्शकी हमें हैंग करना है बोतल हे इसलिए होल करेंगे और होल में हम इस होल की मले से इस सी टार्व से बांदेंग, इस पूरी हम हैंग करेंगे जहां gebracht हूं इसलिए हम्न सभी बोतलों में यही चीजी नहीं करें हमें दोहरा लिये है कि दोस्तों सभी बोत लोग अमने बना लिया है तो अब हम कॉटन का कपला जो हमने लिया हुआ है अब उसको अमने फोल्ड कर लिया और भीच से गट कर लेंगे इस कॉटन की कपड़े की हम इसलिए यूज करते हैं कि कॉटन की कपड़े की वज़े से त्वाहत कि शूटन की कपड़े जो न इस राश्ट रास्त निकल जाता है कि जब हम वाटरिंग करेंगे इस प्लांट में तो जो पानी एकसेस होता है वो इस बोटल के मुहाने से इस कपड़े के रास्ते छनकी गिरता है तो उसे आप परिसान नहों कि जो हमार टमाटर के पौद है इसके नीचे की लीफ्स है यहने हम हटा देंगे और बहुत ही नाज कि इधर होगा अगर दोस्तों हम कपला नहीं लगाएंगे तो बोटल यह टमाटर के साथ नीचे जो पानी एकसेस वाटर निकलेगा तो उसके साथ सब पूरी मिट्टी बाहर निकालाएंगे तो इस प्रकार हमने इसे इस्टेपल कर लिया करने के बाद दोस्तों हम बोटल में जो उसका बाटमने लगाया उसे निकाल लेंगे और निकालने की बाद हम इस पौधे को क्योंकि नाजुद पौधा है जब छोटा है तो इसके हम बहुत ही सब्थ हैं से बोटल के अंदर इसके मुहाने से इसको निखाने में बहुत ही साउधानी पुर्वक दोस्तों के काम करना है क्योंकि आपनी पौधा अभी बहुत माजुक है तो तूपने का बहुत जादा डर बना रखता है और अगर पौधा तूट दिया तो ग्रोथ होने की स बहुत ही कम हो जाती है तो इस परकार देखिए ने बहुत ही नाजू हाथों से बीरेजरे करके बोटल के मुहाने से इसके मेन इस्टेम को बहार निकालना है पर जब हलका सा बहार आ जाए तो हमने दूसरी तरफ से उसे पकड़ के बहार की तरफ खीच लेना है ताकि अब दोस्तों हमें इस चीज और धान रखनी है इस बोटल हैंगिंग बोटल में कि हमने रूट से थोड़ा एक्स्ट्रा हिस्सा जो इसकी पौदे की जड़ है जड़ को हमने बोटल के सेंटर में रखना है और ज़ाद से ज़्यादा है हमने इस्टेम का पौद टमाटर के अंदर रखना है ताकि वह अच्छे से फिक्स हो सब्सक्राइब और जो कॉड़न का कपड़ा हमने ले रखता है उसे बॉतल के मुझ पे चार तरफ अच्छे से फैला देना है ताकि मिट्टी बहार ना जा पाए उस कपड़े से रुकी रहा है अंदर और हम इसमें मिट्टी सब्सक्राइब करेंगे यह हमारी स्वाइल है तेन परसंट गार्डन स्वाइल और फिफ्टी परसंट काउड़न कंपोस्ट से हमने तयार किया हुआ है अब इसको नीचे से हमने बहुत ही आराम से पकड़ लिया है और ऊपर हम ध्यान रखेंगे कि जो जड़ है इसकी पौ बोतल गरम होगी तो फिर पौदे की जड़ खराब होगी हमने उसको केर से बहुत ही केरफुली सेंटर में करके चारो कर दो पहले हमने हलके हलकी मिट्टी भर लें और जब एक बार पौदे की जड़ जो है वह मिट्टी से ढख जाए फिर हम आराम से पूरे बोतल में मिट् अगर आप वीडियो यहां तक देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे भी मैं और अच्छी वीडियो बना सकूं उससे प्रेरित होकर और आप लोगों तक अच्छी जानकारी साज़ा कर सकूं हमने बोतल में मिट्स वरकी इसे हलके हातों से टेप कर देना ऐस तरह से ताकि अच्छे से बोतल में भर जाये और Pearson ए inappropri और इस परकार हमने मिट्टी वरने के बाद जो बॉटाम हमने काट के छेद करके रखा हुआ है उसे फिर से इसमें एड़ेस्ट कर देंगे और फिर इसे खागे से बांध के कहीं भी लटका सकते हैं कि अजिए होले दोनों का एक दूश्रे के सामने है और इसी परकार हम सभी बोतलों में यही प्रक्रिया दोराते हुए सभी बोतलों में मिट्टी साधानी के साथ पौदे को लगाएंगे और उसे मिट्टी से भरके रखते हुए है आर इस दोस्तों इससे कहीं फायदे होते हैं कि कम इस्पेस में हम अच्छी गार्डनिंग कर लेते हैं और यह थोड़ा क्रिएटिव आइडिया भी होता है देखनें भी अच्छा लगता है और इस सारी चीजिए अच्छे टमाटर ले सकते और ऐसा में कि आपको केर करते रहना है चुकि कि हम में लगारे हैं तो इसमें हर महीने में एक बार आपको राव कमोस्ट यर्लिष अलग से देते रहना हो गम न्यूट्रेंट्स की कमी हो जाएगी पौदों में तो फल नहीं देंगे फिर लोगों को लगता है कि मिट्टी कम है इस वज़े से फल नहीं आ रहा है मिट्टी बराबर है बस हमें इसमें करना किया है कि काउडन कंपोष्ट महीने में एक बार देते रहना है और आप देखिए तीन महीने के अंदर हमारे टमाटर का पौधा बहुत ही बूसी हो जाएगा और यह अच्छा खासा फल देनी लग जाएगा और यह देखिए मैं तु जाएगा आप देखिए दिन में चुकी मिटी बहुत ज्यादा नहीं है तो इसमें पानी बहुत जलादी सूखेगा तो ड़िन में हमें मौर्निंग और इबनिंग सब्सक्राइब करें वांगे पानी बहुत अच्छे से देना है कि इतनी वी बोतल की मक्ती इन सहरी यृई और जब गीली अच्छ यृद्ऽ कक वाटल प्मिक अज़िए और सब्सक्राइब क charter guruj करे।